जैहिंद, मेरे मित्रों, मेरे छात्रों, आज मैं जिस बात को आप लोगों के बीच रखने जा रहा हूँ, ये बाते हमारे समाज के दसा एवं दिसा से संबंधित है, देखें, अभी हाल के दिनों में भोजपूरी में एक गाना गाया गया, जुस्य की पवन सीने गाया था, और वो सिधे तोर पर एक और भोजपूरी के एक्टर है, कि सारी लाल उनकी बेटी को टार्गेट करके गाया गया था, आप लोग पहले से भी जानते हैं कि हमारे समाज में इतनी जो सलीलता पहलाई गई, पहले वो बॉली बुट के द्वारा पहलाई गई, और आज ये भोजपूरी पिक्चरों और गानों के माध्यम से पहलाई जा रही है, तो वो तो अलग मुद्दा है, पर अभी जो मैं वर्दमान मुद्दा पे आप से बात कर रहा हूँ, वो है कि पवन कुमार के द्वारा गया गया गाना, कि खेसारी के बेटी सपन्वा में आवेश हैं, इस तरह कि तब थी जो हमारे समाज में आ रहे हैं, या त्यन्थी निंद्निये है, निंद्निये इसलिए भी है, क्योंकि किसी के बहान बेटी को इस तरह सरियाम, सोशल मीडिया पर, न्यू चैनलों पर, जो आप फिक्टरस के ये हरास्मेंट करने का काम कर रहे हैं, या एक कानुना नपराद भी है, अता मैं पवन कुमार द्वारा गाएगे, इस गाना कि निंदा करता हूँ, लेकिन चलिए बात थोड़ा आगी की उड़ ले जाते हैं, मैंने साफ साफ सब्दू में कहा कि पवन कुमार ने जो ये गाना गाया वो बिल्कुल ही गलत है, लेकिन क्या यह ठीक बात थी, जब भोजपूरी का ने कलाकार किसी दूसरे के बहान बेटी का नाम लेकर और सलिलता समाज में प्रोश रहे थे, किस परकार आज दस से पंद्रा बर्सों में वो सलिलता का चरम शीमा भोजपूरी आर्टिस्ट नांकते जा रहे हैं, क्या यह सभी से छुपी हुए क्या, रही बात, आज खुद पर आया, तो आपने क्या क्या आपने पावर, अपने पैसा का दुरुप्योग करके आप उसे लाइव मार बैठते हो, लेकिन जिस समय आपने सानिया मिर्जा से लेकर जो कि एक भारत की बेटी थी, फिरिंकी पिंकी नाजने कितने नामों पर आपने उल्टा सिदा गाना बनाया, जिसे की आज भी बराती में बज़ता है, तो सब परिवार के लोग उस गाना को सुन नहीं सकते हैं, वो उहां से बगल हड़ जाते हैं, तो यह असलिलता पहने किसने प्रोशा था, आज आप डबंगई कर रहे हैं, तो गड़ा भी तो आप भी खो देते हैं ना, आप यह कैसे सोच सकते हैं, कि समाज में वो असलिलता प्रोश कर, आप अपने घर के बहु बेटियों को, अपने बहन को, उ तेके मैं यह बार बार कहता हूँ, कि मैं यह नहीं करा, एक प्रवन कुमार ने सही किया, वो बिल्कुल ही गलत किया, उसे कानूनन सजा दी जानी चाहिए थी, उसके गेंच में पाईयार की जानी चाहिए थी, तो ठीक है इसी इसी जब आपनी सानिया मिर्जा के बारे में गाना गाया था, उस समय आपके साथ भी होनी चाहिए थे, बरे बरे नाम जुरे हुए हैं, जो आज अलग-अलग पार्टियों में, अलग-अलग परदे सोक्या ध्यक्स तक्रा चुके हैं, इन्होंने नाजने कितनी गंदगियां अपने कला के नाम पर समाज को पुरोशी है, क्या उससे में बहुत मज़ा आ रहा था, जिसमें हिरिंकिया, पिंकिया, निल्वा, कजलिया या सानिया करके और सलिलता समाज में परदूशी जा रही थी, क्या उए लोग किसी की बहान या बेटी नहीं थी, क्या उसका इज्जत इज्जत नहीं था, आज आप कुछ पैश बाउन समझते हैं, आपनी ये सुलिलता सबसे पहले आप लोगों ने समाज में पहलाई है, अभी भी भक्त है, या एक ठोकर मात्र है, कि आपनी जो गढ़ा खोदा, उस गढ़ा में खुद जा रहे हैं, अब देखिए एक ट्रेड सा चल गया, एक ट्रेड ऐसा चल गया, कोई बात से गलत बातों से, तो गलत अपना कर नाम कमाने का टेट सा चल गया, कितना तो गाने बालों की ये पता नहीं है, जिसका नाम लेको अगा रहे हैं, उसकी साधी हुई है, कि ने उसकी बेटी है या नहीं, आज ये बात, ना के बाल, भोजपूरी, कलाकार तक सिमी रहा, वो बॉलीबूर्ट, बॉलीबूर्ट के साथ साथ, देश के परधान मंतरी नेरेद, मुदी तक की बात तक पहुँच गई है, जो कि देश के इज़त से जुरी हुई बात है, आज उनका नाम लेकर गलत सब्दों को ट्रेट किया जा रहा है, अरे नाम कमाने के लिए कितना गिरोगे, आप में ये दिश हमता है, आप सही करके नाम कमाऊना, कोई अपजल हम सरमिंदा है, तेरे कातिल जिंदा है, भारत की बरवादी तक जंग जारी रहे इसे से सब्दों से नाम कमाने जा रहे हैं, क्या फैदा उस नाम का, क्या फैदा उस नाम का, जो हम अप पने समाज के लिए नहीं आपाए, समाज میں अचहा इनी प्रोष पाए, तो आज जो पवन कुमार के द्वारा यह गाया गया गाना है, मैं फिर कह रहा हूं, कि इसकी निल्दा करता हूं, लेकिन बुजपूरी जगत, जो की समाज में और सलीलता प्रोष रहे हैं, उसे एक ठोकर ले कि आप जो गंड़ा खोद रहे हैं उसमें केबल समाज नहीं गिरेगा बलकि उस गंड़ा में आप भी गिरेगे और अभी से ही देर ही से ही लेकिन दुरूस्त आईए और सलिलता को हटाईए यह कोई जरूरी नहीं है को असलिलता के द्वारा यह आप पैसा कमा सकते है और सलिल चीज को दिखा कर ही इंटर्टेंड किया जा सकता है आज देखें एक पिक्चर बनाता बाहू बली देखें वो कितना रॉयल तरीका से उसने पैसा कमाया कहां उसने उसलिलता पुरूशी थी लेकिन बरतमान समय में एक ट्रेड चला दिया गया तो उसलिलता ही कमाने का नाम कमाने का एक जर्या है देश को बदनाम करके इन नाम कमाया जा सकता है और इसमें नाके बल भोज़पूरी जगह या उस जगह से संबन्दित लोगों का हिस्सेदारी है बलकि अलग-अलग सित्रों से आए होई लोगों की भी उसमें हिस्सेदारी बढ़ रही है आता मैं परकास कमा आप लोगों से एक समाजी कार्द करता की रुप में निवेदन करना चाहता हूँ कि समाज में जो आप उसलिलता पहलाने का काम कर रहे है इस से अभी भी मुख मोड लिए आज आपको ताकत थी टेक पवनकुमार को रोक दिया लेकिन जब पूरा समाज उसलिलता में आजाएगी ता आप किस-किस का मुख पकर पाओगे नहीं पकर पाओगे आभी देखे जब भी मैं इतना बेथित हूँ कि आप सोच नहीं सकते हैं जब भी फेश्वूख खोला हूँ वाट्सेप खोला हूँ चाहे यूट्यूब खोला हूँ सब पर इसी तरह की गाना का भरमार आ रहा है हरे अच्छा गाना तो था देखे सतर अच्छी के देशक में बॉलिवूड में कितने अच्छे अच्छे गाना आए उसका आर्थ हुआ करता था कहां वो किसी की बुराई कर रहे कहां किसी की बान बेटी की धज्जिया सर्या बुरा रहे हैं पेशा कमाने के लिए तो खेसारी लाल से लेकर जितने भी कलाकार हैं चाहिए नए कलाकार हैं या पुराने कलाकार हैं बुरी जगत के और साथ हॉलिवूड और बॉलिवूड में जो भारतिये काम कर रहे हैं मुकरूप से बॉलिवूड में 90% भारतिये काम कर रहे हैं तो उनसे भी हाथ जोरकर निवेदन करना चाहता हूँ, कि किर्पिया यदि उहां पर भी समाज को बहुत सलील बनाने के लिए कोई पिक्चर है, उसमें कोई कमपोनेंट है, ताप उसका विरोध करें, उसे पिक्चरों को, उसे गानों से, उस तरकार के चित्रों से अपने को दूर रखें, इसी सब्दों के साथ मैं अपनी बानी को गिराम देता हूँ, धन्यवाद.